प्यारे अभ्यर्थियों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से नई क्लास में आप सभी का। तो आज की क्लास में दोस्तों हम CET 2023 की परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण राजस्थान जीके के प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो जितने भी छात्र, ठीक है ना, जितने भी छात्र ट्वेल्थ लेवल CET की तैयारी कर रहे हैं, आज की क्लास को आपको एंड तक वॉच करना है क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो बिना किसी देर के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बागोर की हवेली कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़, जैसलमेर, उदयपुर या फिर जयपुर। तो जल्दी से पहले प्रश्न का राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। बागोर की हवेली के बारे में पूछा गया है, कहाँ पर यह स्थित है आपको बताना है। तो जल्दी से राइट आंसर हो जाएगा चित्तौड़गढ़, जैसलमेर, उदयपुर या फिर जयपुर। तो बात करें राइट आंसर की, बागोर की जो हवेली है बिल्कुल आपका उदयपुर के अंदर स्थित है। तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, गोगा जी का मेला किस माह के अंदर बढ़ता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से। भाद्रपद, माघ, श्रावण या फिर फाल्गुन। तो क्या हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर जल्दी से बताइए। गोगा जी का जो मेला है कौन से माह के अंदर बढ़ता है आपको बताना है। तो जल्दी से राइट आंसर बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और बात करें राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों भाद्रपद मास में आपके जो है गोगा जी का मेला बढ़ता है। पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ पर स्थित है? तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? ब्यावर के अंदर, कुचामन के अंदर, खरनाल के अंदर या फिर किशनगढ़ के अंदर। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। लोक देवता तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। और बात करें इसके राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों खरनाल जो कि तेजाजी की जन्मस्थली भी रहा है, यहाँ पर दोस्तों आपके तेजाजी का मुख्य तीर्थ स्थल स्थित है। बात करें खरनाल की, नागौर के अंदर, ठीक है ना, नागौर के अंदर स्थित है जो कि तेजाजी की जन्मस्थली भी रहा है। तो तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, पलाना किस खनिज के लिए जाना जाता है? पलाना जो है कौन से खनिज के लिए जाना जाता है? कोयला, तांबा, चांदी या फिर सोना। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। पलाना जो है आपके कौन से खनिज के लिए जाना जाता है आपको बताना है। तो जल्दी से राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो काफ़ी सारे अभ्यर्थी आंसर दे रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों कोयला के जिसके लिए ये जाना जाता है, और कोयला में भी दोस्तों लिग्नाइट कोयले के लिए आपका पलाना जाना जाता है। पहले ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, महाराणा प्रताप की छतरी जो है कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़, गैटोर, बांडोली या फिर बूंदी। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। महाराणा प्रताप की जो छतरी है कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। देखिए दोस्तों महाराणा प्रताप की जो मृत्यु हुई थी, मृत्यु हुई थी आपके चावंड के अंदर, ठीक है ना, चावंड के अंदर उनकी मृत्यु हुई थी, लेकिन उनकी जो छतरी है दोस्तों बांडोली के अंदर बनी हुई है, बांडोली के अंदर उनकी छतरी बनी हुई है। तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है, टोडगढ़ को राजस्थान में कब सम्मिलित किया गया था? 1948, 1950, उन्नीस सौ उनपचास या फिर 1956। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। टोडगढ़ को राजस्थान में कब सम्मिलित किया गया था?
इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से CET 2023 का एग्जाम जल्द आने वाला है, तो जितने भी Classes आज से लगती है डेली आपको अटेंड करनी है। तो टोडगढ़ को राजस्थान में कब सम्मिलित किया गया? बात करें राइट आंसर की, 1956 में यह सम्मिलित हुआ था। चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है प्रसिद्ध बेणेश्वर धाम कहाँ पर स्थित है? नवाटापरा गांव, भूमगढ़ गांव, देसूरी गांव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। बेणेश्वर धाम जो है आपके कहाँ पर स्थित है हमको बताना है। तो बात करें बेणेश्वर धाम की, देखिए डूंगरपुर का एक गांव है नवा टापुरा गांव, जहां पर आपके बेणेश्वर का धाम स्थित है। चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है दोस्तों कोटा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? ठीक है ना, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था तो कोटा के अंदर वहां का नेता कौन था? रामचंद्र, जयदयाल और मेहराब खान, जोध सिंह या फिर हीरालाल। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। तो बात करें इस प्रश्न के राइट आंसर की, अठारह सौ सत्तावन में कोटा विद्रोह का जो नेता था वो था दोस्तों जयदयाल और मेहराब खान। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, अगला है राज्य में बाजरा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर, जालोर, बाड़मेर या फिर जोधपुर। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। राज्य के अंदर बाजरा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? बात करें राइट आंसर की तो बाड़मेर के अंदर दोस्तों ये स्थित है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखें, अगला प्रश्न है पाशुपत संप्रदाय का संस्थापक कौन था? लकुलिश, बासव, वसुबंधु या फिर कौशिक। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। पाशुपत संप्रदाय का जो संस्थापक है वो कौन था आपको बताना। तो बात करें इसके राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों लकुलिश जो है पाशुपत संप्रदाय का संस्थापक था। पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दाबू प्रिंट के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? दाबू प्रिंट के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? खंडेला, सांगानेर, नाडोल या फिर अकोला। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। दाबू प्रिंट के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध आपको बताना है, तो जल्दी से आंसर बताइए। और बात करें इसके राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों दाबू प्रिंट के लिए जो जगह प्रसिद्ध है अकोला, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है राजस्थान का प्रथम जैविक कृषि वाला जिला कौन सा है? राजस्थान का प्रथम जैविक कृषि वाला जिला राजसमंद, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या फिर अलवर। तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। राजस्थान का प्रथम जैविक कृषि वाला जिला कौन सा है? बात करें राइट आंसर की, डूंगरपुर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है दोस्तों पांचना बांध किसकी सहायता से निर्मित किया गया? पांचना बांध जो कि आपके करौली के अंदर स्थित है, किसकी सहायता से निर्मित किया गया? अमेरिका, रूस, जापान या फिर कनाडा। तो आंसर बताइए जल्दी से। सभी को क्लास को एंड तक वॉच करना है। और बात करें राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका की सहायता से आपका पांचना बांध जो है जो कि करौली में है बनाया गया है। पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है अजीत भवन पैलेस कहाँ पर स्थित है? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर या फिर भरतपुर। तो आंसर बताइए इसका, अजीत भवन पैलेस। तो अजीत भवन पैलेस की मैं बात करूं, बिल्कुल दोस्तों जोधपुर के अंदर आपका ये स्थित है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों गोविंद गुरु किस जाति से संबंधित है? गोविंद गुरु जो है कौन सी जाति से संबंधित है? गरासिया, बंजारा, भील या फिर कालबेलिया। तो आंसर बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा।
गोविंद गुरु जो है कौन सी जाति से संबंधित है आपको बताना है, तो जल्दी से राइट आंसर बताइए। और बात करें इसके करेक्ट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों बंजारा जाति से यह संबंधित है, दूसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दोस्तों डांग की रानी किसे कहा जाता है? ठीक है ना, डांग की रानी किसे कहा जाता है? सवाई माधोपुर को, अलवर को, करौली को या फिर सिरोही को? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। डांग की रानी आपके किसे कहा जाता है आपको बताना है, जल्दी से बताइए। तो काफी सारे अभ्यर्थी आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल दोस्तों डांग की रानी जो है आपके करौली को कहा जाता है, तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला दोस्तों होली का त्योहार कब मनाया जाता है? देखिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। और आपने अभी तक RP Study FEVER के Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाइए टेलीग्राम पे सर्च कीजिए RP Study FEVER और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो अगला प्रश्न, होली का त्यौहार कब मनाया जाता है? चैत्र में, फाल्गुन, ज्येष्ठ या फिर इनमें से कोई नहीं? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? जल्दी से करेक्ट आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा, होली का त्यौहार कब मनाया जाता है? तो बिल्कुल दोस्तों होली का जो त्यौहार है आपके फाल्गुन माह में मनाया जाता है, फाल्गुन की पूर्णिमा को। जब फाल्गुन माह समाप्त हो जाता है तो यहाँ पर होली का त्यौहार आपके मनाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मारवाड़ का अमृत सरोवर किसे कहा जाता है? जसवंत सागर को, बंद बरेटा को, जवाई बांध को या फिर अजान बांध को? तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? मारवाड़ का अमृत सरोवर। जल्दी से राइट आंसर बताइए दोस्तों, मारवाड़ का अमृत सरोवर किसे कहा जाता है आपको बताना है। और बात करें राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों जवई बांध को आपके मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है। अगला प्रश्न देखें, अगला है मौर्य सभ्यता के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए थे? बैराट से, दिलवाड़ा से, जगत से या फिर सुनारी से? तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। देखिए CET 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। मौर्य सभ्यता के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए? और बात करें राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों बैराट से, ठीक है ना, बैराट से आपके मौर्य सभ्यता के प्रमाण प्राप्त हुए, पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, रामसा पीर के नाम से प्रसिद्ध संत कौन से है? रामदेव जी, दादू दयाल, तेजा जी या फिर हड़बू जी? रामसा पीर के नाम से किसे जाना जाता है आपको बताना है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। बात करें राइट आंसर की, रामसा पीर के नाम से जो प्रसिद्ध संत है तो आपके दोस्तों क्या हो जाएगा? रामदेव जी, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है प्रसिद्ध संगीतज्ञ रमाबाई जो है किसकी पुत्री थी? जैत्र सिंह की, राणा सांगा की, राणा कुंभा की या फिर उदय सिंह की? तो जल्दी से राइट आंसर बताइए। प्रसिद्ध संगीतज्ञ रमाबाई जो है किसकी पुत्री थी आपको बताना है। तो बात करें राइट आंसर की, राणा कुंभा की ये पुत्री थी, तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला दोस्तों, रातानाडा हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? जोधपुर, सीकर, उदयपुर या फिर भरतपुर? तो आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा, रातानाडा हवाई अड्डा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों 2023 की CET परीक्षा के लिए ट्वेल्थ लेवल की जो भी परीक्षा होगी उसके लिए ये क्लास महत्वपूर्ण होने वाली है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना, क्योंकि डेली Classes आपकी यहाँ पर लगने वाली है। रातानाडा हवाई अड्डा की मैं बात करूँ, जोधपुर के अंदर ये स्थित है, पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, अगला दोस्तों नाथ संप्रदाय की गद्दी कहाँ पर स्थित है? किशनगढ़, जोधपुर, बांसवाड़ा या फिर अजमेर? तो आंसर बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। नाथ संप्रदाय की जो गद्दी है कहाँ पर स्थित है आपको बताना है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए।
इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा? बात करें राइट आंसर की, जोधपुर के अंदर आपके नाथ संप्रदाय की गद्दी स्थित है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला है दोस्तों, राजस्थान के विश्वविद्यालय के उप कुलपतियों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, शिक्षा मंत्री या फिर मुख्यमंत्री? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। राजस्थान के जो विश्वविद्यालय है उनके कुलपति, उप कुलपतियों की नियुक्ति कौन करता है आपको बताना है। और बात करें इसका राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों राज्यपाल उनकी नियुक्ति करता है, पहले ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की क्लास का ये होने वाला है दोस्तों अंतिम प्रश्न पूछा गया है, लक्कड़ व फक्कड़ का धनी किसे कहा जाता है? जवाहरलाल नेहरू को, विजय सिंह पति को, शिवचरण माथुर को या फिर जयनारायण व्यास को? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। लक्कड़ व फक्कड़ का धनी किसे कहा जाता है आपको बताना है, तो आंसर बताइए इसका। और बात करें इसके राइट आंसर की, बिल्कुल दोस्तों आपके जय नारायण व्यास को आपके लक्कड़ व फक्कड़ का धनी कहा जाता है, चौथा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे CET 2023 की परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण राजस्थान जीके की क्लास समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। ऐसी क्लासें चैनल पर आगे भी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और Telegram channel RP study fever को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाइए टेलीग्राम पर सर्च कीजिए RP Study FEVER और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते किसी और नई क्लास में, तब तक लेते हैं अलविदा, धन्यवाद।